सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 5 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में 21वां शांगरी-ला संवाद या इसे ही कहेंगे एशियाई सुरक्षा शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा सिंगापुर में। एशियाई प्रशांत क्षेत्र की प्रमुख रक्षा बैठक जिसे शांगरी-ला संवाद या एशियाई सुरक्षा शिखर सम्मेलन भी कहते हैं, अभी इसका आयोजन हुआ 31 मई से लेकर 2 जून 2024 तक। 2024 में ये इसका 21वां संस्करण था। कहाँ पे हुआ? सिंगापुर के शांगरी-ला होटल में। तो यहाँ पे एशिया प्रशांत में सबसे गंभीर सुरक्षा चुनौतियों पर चर्चा की गई। और मैं आपको बता दूं कि इसका उद्घाटन हमेशा अमेरिका के जो रक्षा मंत्री हैं वो करते हैं। और वर्तमान में कौन है अमेरिका के रक्षा मंत्री? लॉयड ऑस्टिन है। और इस बार भारत ने इसमें हिस्सा नहीं लिया, पर, पर जब 2018 में भारत ने हिस्सा लिया था तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए गए थे और वहां पे उन्होंने सभा को संबोधित किया था, मतलब भाषण दिया था। तो इस तरह से आप कह सकते हो वहां पर भाषण देने वाले पहले भारत के प्रधानमंत्री बने थे नरेंद्र मोदी। इसका जो पहला शिखर सम्मेलन है वो 2002 में हुआ था। अच्छा, शिखर सम्मेलन यानी कि समिट से संबंधित ये प्रश्न है। 2024 के सारे इंपॉर्टेंट समिट्स में आपको यहाँ पे रिवाइज कराऊंगा, लेकिन उससे पहले एक होमवर्क प्रश्न आपके लिए छोड़ के जा रहा हूं। अभी सिंगापुर के नए प्रधानमंत्री कौन बने थे ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। और ये प्रश्न मैं आपसे क्यों पूछ रहा हूं, क्योंकि जब भी प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट वाला प्रश्न आता है 2024 के सारे जनवरी से लेके अभी तक जितने भी प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट बने हैं विश्व में, वो सारे मैं आपको रिवाइज कराता हूँ। तो चलो इस बहाने आपका टेस्ट भी हो जाएगा कि आपको ये याद है या नहीं है, या आप अच्छे से रिविजन करते हो या नहीं। आप अपने प्रश्न का उत्तर देंगे, मैं आपको रिवीजन करवाता हूँ 2024 की इसकी इंपॉर्टेंट समिट्स का। और मैं आपको रिवीजन कराता हूँ 2024 में जो इंपॉर्टेंट समिट्स हुई हैं वो कौन-कौन सी हैं। देखो, जैसे अभी आपको पता है एआई सुरक्षा पर दूसरा सम्मेलन अभी हुआ साउथ कोरिया की कैपिटल सियोल में। पहला वाला यूके के ब्लेचले में हुआ था 2023 में। अभी world future energy summit United Arab Emirates में हुआ। वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट नई दिल्ली में हुआ। First nuclear energy summit Brussels Belgium में हुआ। नवा रायसीना डायलॉग का आयोजन नई दिल्ली में हुआ जिसमें चीफ गेस्ट थे ग्रीस के प्रधानमंत्री किरियाकोस मित्सोताकिस। पहला digital India future skill summit Guwahati में हुआ। सातवां हिंद महासागर सम्मेलन पर्थ ऑस्ट्रेलिया में। विश्व सरकार सम्मेलन 2024 दुबई में। और भारत जो है ये यूनेस्को के विश्व धरोहर समिति की अध्यक्षता करेगा 2024 में। और कौन सा संस्करण होगा? 46। बाकी vibrant Gujarat global trade show का आयोजन ये गांधीनगर गुजरात में हुआ था। नवा अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन फरीदाबाद में। 27वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव ये नासिक में हुआ। और पहला भारत स्टीम बॉयलर एक्सपो का आयोजन ये गुवाहाटी में ही हुआ था। ये 2024 के कुछ महत्वपूर्ण समिट्स हैं, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में ग्रीन डे के बेटर न्यूट्रिशन ब्रांड का ब्रांड एम्बेसडर कौन बना है तो आंसर होगा पीवी सिंधु। तो दो बार की ओलंपिक पदक विजेता और बैडमिंटन में विश्व चैंपियन पीवी सिंधु अभी ग्रीन डे के बेटर न्यूट्रिशन ब्रांड की ब्रांड एम्बेसडर बनी है और उन्होंने इसमें निवेश भी किया है। तो ये ग्रीन डे का जो बेटर न्यूट्रिशन ब्रांड है, ये बायोफोर्टिफिकेशन का उपयोग करता है। ये एक ऐसी प्रोसेस है जो बीज चरण से ही फसलों के पोषण मूल्य को बढ़ाती है। इसमें आपको आटा मिल जाएगा, चावल मिल जाएगा, बाजरा, रागी और मक्का, ये सारे प्रोडक्ट इसमें आपको मिल जाएंगे। तो सिंपल सा भी याद रखेंगे, ग्रीन डे के बेटर न्यूट्रिशन ब्रांड की ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाई गई तो आंसर होगा पीवी सिंधु। ये एक बैडमिंटन प्लेयर है, शटलर है। अब कुछ इंपॉर्टेंट ब्रांड एम्बेसडर्स मैं आपको यहाँ पे रिवाइज कराता हूँ। तो महेंद्र सिंह धोनी से बात करते हैं। अभी स्वराज ट्रैक्टर के बने थे, जियो मार्ट के बने, लेज के बने, एसबीआई के बने बने सिट्रियन इंडिया, सिट्रियन एक कार कंपनी उसके बने थे। चुनाव आयोग ने अभी सचिन तेंदुलकर और फिर राजकुमार राव को राष्ट्रीय प्रतीक बनाया था, ब्रांड एम्बेसडर बनाया। और सचिन की बात करें तो महाराष्ट्र सरकार ने मौखिक स्वच्छता अभियान के लिए उनको स्माइल एम्बेसडर बनाया था। वहीं सेवेलॉन इंडिया ने दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर सचिन को बनाया। अभी इन्फोसिस ने दो खिलाड़ियों को ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया था, दोनों टेनिस प्लेयर है, राफेल नडाल जो कि स्पेन से हैं और ईगा स्विटेक जो कि पोलैंड से हैं। बीपीसीएल के ब्रांड एम्बेसडर बने थे राहुल द्रविड़। और अगर आपसे पूछे कि बीपीसीएल का जो स्पीड पेट्रोल ब्रांड है उसके कौन बने थे तो नीरज चोपड़ा बने थे। वैसे तो मैं हर बार आपको बताता हूँ, लेकिन एक स्टूडेंट कंफ्यूज हो गए थे तो कंफ्यूज नहीं होना है आपको, है ना। उसके अलावा अभी जो 2023 में वर्ल्ड कप हुए थे, जो भारत में हुआ था, भारत उपविजेता रहा था, ऑस्ट्रेलिया ने जीता था, आपको याद है, उसका ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान को बनाया था। और सौरव गांगुली ये अभी पश्चिम बंगाल के और त्रिपुरा पर्यटन के, उसके अलावा बंधन बैंक के और ड्रीम सेट गो के ब्रांड एम्बेसडर बने थे। Smriti Mandhana Gulf Oil India की और गुवी की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। रवि शास्त्री फैन कोड के बने थे और लुब्रिकेंट ब्रांड है मोबिल, उसके बने थे ऋतिक रोशन। उसके अलावा प्यूमा इंडिया के बने थे मोहम्मद शमी। एडटेक स्टार्टअप है हेनरी हार्विन एजुकेशन, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे चेतन भगत। बिस्लेरी की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी दीपिका पादुकोण और हुंडई मोटर्स की भी बनी थी ये। बोट के रणवीर सिंह बने थे और पहली बार फिट इंडिया मूवमेंट के ब्रांड एम्बेसडर नरेंद्र कुमार यादव बने थे, आईआरएस ऑफिसर हैं जो। एवरेडी सेल के ये नीरज चोपड़ा बने थे। मैंने मैंने आपको बताया बीपीसीएल का जो स्पीड पेट्रोल ब्रांड है उसके भी ये बने थे। स्पेस इंडिया की संजना सांगी बनी थी, अभी यूनिसेफ इंडिया की करीना कपूर बनी थी और मुथूट ग्रुप के ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान बने थे। और उसके अलावा अभी भारत सरकार ने तंबाकू नियंत्रण के लिए ब्रांड एम्बेसडर पीवी सिंधु को ही बनाया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ब्रांड एम्बेसडर्स मैंने आपको रिवाइज करा, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में पाकिस्तानी सेना के अल्पसंख्यक महिला ब्रिगेडियर कौन बनी है? तो आंसर होगा हेलेन मैरी रॉबर्ट्स। तो हेलेन मैरी रॉबर्ट्स ये पाकिस्तानी सेना की पहली अल्पसंख्यक समुदाय की महिला ब्रिगेडियर बनी है। वे पाकिस्तानी ईसाई समुदाय की सदस्य हैं, तो इनका नाम याद रखना। अभी पाकिस्तान से याद आएगा, पाकिस्तान में पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी पंजाब प्रांत में, नाम है मरियम नवाज। और पाकिस्तान में अभी इसी साल पहले सिख मंत्री भी बने थे, उनका भी नाम हमने पढ़ा था, सरदार रमेश सिंह अरोड़ा उनका नाम है। वैसे अभी पाकिस्तान में नए प्रधानमंत्री और प्रेसिडेंट भी बने थे, वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले कुछ ये इंपॉर्टेंट नाम अभी न्यूज़ में थे, जैसे कि अभी मैक्सिको की हमने पढ़ा था पहली महिला प्रेसिडेंट कौन बनी है, क्लाउडिया शियनबाम। अच्छा, क्लाउडिया से एक नाम और याद आ रहा है, क्लाउडिया गोल्डिन नाम याद आ रहा होगा आपको। क्लाउडिया गोल्डिन कहाँ पढ़ा था आपने? अभी 2023 में नोबेल पुरस्कार इनको मिला था अर्थशास्त्र का, उनका नाम क्लाउडिया गोल्डिन था और यह है क्लाउडिया शियनबाम, जो कि मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। बाकी आपको याद है भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर कौन बनी थी? जैसिंता कल्याण। अभी भारत में ब्रिटेन की पहली महिला उच्चायुक्त हाई कमिश्नर बनी थी लिंडी कैमरून इनका नाम है। और अभी मेघालय की पहली महिला डीजीपी बनी थी इदासीशा नोंगरांग इनका नाम है, खासी समुदाय से बिलोंग करती हैं ये। और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की पहली महिला वाइस चांसलर कुलपति बनी थी नईमा खातून इनका नाम है। तो ये वो कुछ इंपॉर्टेंट नाम अभी न्यूज में थे, ये ध्यान रखना। बात पाकिस्तान की है तो ये रहा मैप में पाकिस्तान। तो पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद है। करेंसी होती है पाकिस्तानी रुपया। प्रधानमंत्री कौन है? शाहबाज शरीफ है और प्रेसिडेंट है आसिफ अली जरदारी। अच्छा, अभी एक न्यूज काफी चर्चा में थी कि हमने आ, मतलब भारत ने पाकिस्तान की ओर जाने वाली एक नदी के पानी को रोक दिया था। कौन सी नदी है वो? याद रखना रावी नदी है, उस पर शाहपुर कंडी डैम बना करके। तो ध्यान, अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं हाल ही में कौन सी कंपनी 8 लाख करोड़ से अधिक के बाजार पूंजीकरण वाली सातवीं भारतीय कंपनी बन गई है? तो आंसर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो भारत का सबसे बड़ा कमर्शियल बैंक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और अब मार्केट कैप में 8 लाख करोड़ रुपए तक पहुंचने वाली ये भारत की सातवीं कंपनी बन गई है। इससे पहले ऐसा करने वाली छह कंपनियां कौन कौन सी है? Reliance Industries, TCS, HDFC bank, Bharti Airtel, Infosys, ICICI bank और अब एसबीआई भी बन गया। मार्केट कैप बाजार पूंजीकरण के बारे में आपको बता चुका हूं कैसे निकालते हैं किसी भी कंपनी का मार्केट कैप। तो उसके एक शेयर की वैल्यू उसको गुणा कर दो उसके टोटल शेयर से, तो उसका बाजार पूंजीकरण बार मार्केट कैप आ जाएगा। मार्केट कैप दरअसल बताता है उस कंपनी की वैल्यूएशन कितनी है। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो एक्चुअली में तीन बैंकों का विलय करके इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बना था। कौन कौन से तीन बैंक? बैंक ऑफ बंगाल या बैंक ऑफ कोलकाता कह दो, बैंक ऑफ बॉम्बे और बैंक ऑफ मद्रास। फिर 1955 में इसका नाम बदलकर, मतलब इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदलकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया था। तो इस तरह से एसबीआई बनता है। इसका मुख्यालय मुंबई में मिलेगा और इसके हेड हैं दिनेश कुमार खारा। तो ये याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में महाकृषि समृद्धि योजना किसने शुरू की है? तो आंसर होगा बैंक ऑफ महाराष्ट्र। तो अभी बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने ये महाकृषि समृद्धि योजना को शुरू किया है, जिसका उद्देश्य है food and agro based industries को बढ़ावा देना। अब ये किस प्रकार की इंडस्ट्रीज है, क्या होता है ये? तो ये वो इंडस्ट्रीज हैं जो नए उत्पाद यानी कि नए प्रोडक्ट्स बनाने के लिए कृषि उत्पादों पर निर्भर होती है। जैसे कि मान लो मुझे अगर चीनी बनानी है, शक्कर बनानी है, तो मुझे किसकी आवश्यकता है? गन्ने की आवश्यकता है। जैसे मुझे अगर आ, मैंगो शेक या मैंगो जूस की बॉटल्स बनानी है तो मुझे किसकी आवश्यकता है? आम की आवश्यकता है। मुझे अगर टमाटो सॉस बनाना है तो मुझे किसकी आवश्यकता है? टमाटर की आवश्यकता है। तो मतलब प्रोडक्ट्स तो मैं नए बना रहा हूँ, लेकिन इसके लिए मैं किस पे निर्भर हूँ, यानी कि मेरा कच्चा माल क्या है? जो कृषि उत्पाद है, आम, टमाटर, गन्ना, ये सब चीज़ें। ये तो मैंने कुछ उदाहरण दिए, से बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इस तरह की इंडस्ट्री के लिए मुझे मशीनें चाहिए होंगी, एक लैंड चाहिए होगा, मतलब जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर उसके लिए आएगा इंडस्ट्री डालने के लिए, तो उसके लिए मुझे क्या चाहिए? सबसे पहले पैसा चाहिए, फाइनेंशियल हेल्प चाहिए। और इसी के लिए बैंक ऑफ महाराष्ट्र इस योजना के तहत 10 सालों के लिए लोन प्रोवाइड करेगा। कौन? Bank of Maharashtra. इसकी स्टैटिक देखते हैं। स्थापना होती है 1935 में, हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र में। और एमडीसीओ, आपको याद हो तो एमडीसीओ अभी इसकी नई बनी थी कुछ समय पहले ही, नाम है निधु सक्सेना। और अभी हमने पढ़ा भी था कि वित्त वर्ष 2024 में कारोबार वृद्धि में पब्लिक सेक्टर जो बैंक्स हैं, पीएसयू जो बैंक्स हैं, उसमें बैंक ऑफ महाराष्ट्र टॉप पे रहा था। और अभी इसने ये महाकृषि समृद्धि योजना को शुरू किया है, तो ये ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे कि अभी हाल ही में किस देश ने चंद्रमा के सुदूर भाग पर दूसरी बार ऐतिहासिक लैंडिंग की है? तो आंसर होगा चाइना। तो चंद्रमा का सुदूर हिस्सा मतलब चंद्रमा का वो हिस्सा जो हमें दिखाई नहीं देता है। भाई अगर चंद्रमा का एक हिस्सा पृथ्वी की तरफ है तो उसका जो पीछे वाला हिस्सा है वो हमें दिखाई नहीं देता। तो वहां पर चीन के अंतरिक्ष यान ने ये दूसरी बार लैंडिंग की है। उसके लैंडर का नाम है चांग ई सिक्स और किस रॉकेट से गया ये? तो लॉन्ग मार्च फाइव से। और इस मिशन में याद रखना चाइना वहां से मिट्टी वगैरह, चट्टान वगैरह के सैंपल लेकर के वापस भी आएगा। और मैंने कहा ये दूसरी बार लैंडिंग की है इन्होंने वहां पे। इससे पहले भी चांद का जो मिशन था या जो लैंडर था जो वहां पे लैंड किया था उसका नाम था चांग ई फोर, वो 2019 में गया था। लेकिन उस वाले में और इस वाले में अंतर क्या है? उस वाले में तो वो गया था और इस वाले में ये कह रहे हैं ये सैंपल लेकर के वापस आएगा भी सही, तो इसीलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। वैसे इस तरह का प्रश्न हमने पहले भी पढ़ा था जब चाइना ने इसको लॉन्च किया था, और आप इसे पूछना चाहूंगा, जब हमने वो प्रश्न पढ़ा था तो हमने कहा था ये साथ में पाकिस्तान का भी एक सैटेलाइट लेकर के जा रहा है, चलो फिर उसी का नाम बता दो। बहुत चर्चा हुई थी, आपको याद होगा, पाकिस्तान ने कहा था हम भेज रहे हैं, हम भेज रहे हैं। हमने कहा चुप रहो बेटा, वो तो चाइना जा रहा है इसलिए उसके साथ बैठ के जा रहे हो, वरना तुम्हें कौन लेके जाता। तो फटाफट से बताओ उसका नाम क्या है। बाकी देखो चांद से संबंधित कुछ प्रश्न मैं आपको बताता हूँ। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट यही बन जाएगा, चांद के साउथ पोल पर लैंड करने वाला पहला देश कौन सा है? तो भारत है। वैसे चांद पे जाने वाला भारत चौथा देश है, लेकिन साउथ पोल पर जाने वाला दुनिया का पहला देश बना था। और कौन सा मिशन चलाया था उसके लिए हमने चंद्रयान थ्री मिशन। चलो बहुत दिन हो गए चंद्रयान थ्री के बारे में मैं आपको बताता हूँ क्या क्या इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं, और दो तीन प्रश्न तो एग्जाम में आ भी चुके हैं क्योंकि है ही इतना इंपॉर्टेंट, क्या करें। देखो आपको याद है चंद्रयान थ्री हमने कब लॉन्च किया था? चौदह जुलाई को, और कब पहुंचा था ये? तेईस अगस्त को। इसीलिए राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में हमने इसको मनाना तय किया, को मनाना तय किया। कहाँ से हमने लॉन्च किया था? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। और किस रॉकेट से? L V M three M four, जिसे बाहुबली या फैट बॉय भी कहते हैं हम। जो उसमें लैंडर था उसका नाम विक्रम रखा, और जो रोवर था उसका नाम हमने प्रज्ञान रखा था। उसके प्रोजेक्ट डायरेक्टर का नाम पूछा जा चुका है एग्जाम में, पी वीर मुथुवेल है। और जिस स्थान पे वो लैंड किया था ना, उसे भी हमने नाम दिया है शिव शक्ति पॉइंट। बाकी अगर आपसे एग्जाम में पूछे कि चांद पर जाने वाली जो पहली प्राइवेट कंपनी है, और ये चांद के साउथ पोल पे गई थी ये प्राइवेट कंपनी, प्राइवेट कंपनी का नाम है इंटूटिव, ये अमेरिका की कंपनी है, और जो लैंडर है उसका उसका नाम ओडिसियस है। वैसे नासा किस मिशन के तहत फिर से चांद पर इंसानों को भेजेगा? आर्टेमिस मिशन, और उसमें पहली बार एक महिला जाएगी इस बार, नाम है क्रिस्टीना कोच। वैसे अंतर्राष्ट्रीय चंद्रमा दिवस हम कब मनाते हैं? इंटरनेशनल मून डे 20 जुलाई को मनाते हैं, ये भी ध्यान में रखना। अब बात वैसे चाइना की थी तो आपको मैप में दिखाता हूँ चाइना, ये रहा चाइना। कैपिटल बीजिंग होती है, और बीजिंग से दो पॉइंट याद रख लेना, एक तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक और शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय यहीं पर है। करेंसी रेनमिन भी हो गई, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। अभी आपको याद होगा दुनिया का सबसे बड़ा न्यूट्रिनो कण डिटेक्टर ये बनाया चाइना ने, इसका नाम है ट्राइडेंट। और चाइना ने दुनिया की सबसे बड़ी 16 मेगावाट क्षमता वाली विशाल पवन टरबाइन स्थापित की थी साउथ चाइना सी में, साउथ चाइना सी में। और दुनिया का पहला मीथेन संचालित रॉकेट भी चाइना ने लॉन्च किया था जिसका नाम है जूके टू। और एशिया का पहला देश चाइना ही बना था हाइड्रोजन से संचालित ट्रेन चलाने वाला भी। और अभी जो आपने देखा था बैडमिंटन का कप है थॉमस कप और उबेर कप। थॉमस कप पुरुषों का बैडमिंटन टूर्नामेंट है और उबेर कप महिलाओं का बैडमिंटन टूर्नामेंट है, और दोनों को चाइना ने जीत लिया, किसे हरा करके? इंडोनेशिया को हरा करके, ये पॉइंट भी ध्यान रखना। वैसे शंघाई जो इसका शहर है वो किस नदी के किनारे स्थित है? यांगटीसी नदी के किनारे।
और ये यांगतेसी नदी याद रखना एशिया की सबसे लंबी नदी है। और वैसे चाइना का शोक किस नदी को कहते हैं? हुआंगहो नदी को। और भारत और चाइना के बीच में जो बॉर्डर लाइन है उसको क्या कहते हैं? मैकमोहन रेखा। तो ये सब पॉइंट्स ध्यान में रखना। अगला प्रश्न फिर आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों, सभी फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा कर दी है? तो आंसर होगा केदार जाधव। तो अभी पूर्व भारतीय ऑलराउंडर केदार जाधव ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। अभी आपको याद है हमने पढ़ा था दिनेश कार्तिक, उन्होंने भी सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। तो ये दो भारतीय क्रिकेटरों के नाम याद रखना है, दिनेश कार्तिक और केदार जाधव, सभी फॉर्मेट से इन्होंने संन्यास ले लिया है। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में कितने देशों ने जीरो डेब्रिज चार्टर पर हस्ताक्षर किए हैं? तो आंसर होगा बारह। तो अभी बारह देशों ने यूरोपियन यूनियन स्पेस काउंसिल में जीरो डेब्रिस चार्टर यानी कि जीरो मलबा घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। डेब्रिस का मतलब जो स्पेस में मलबा है, यहाँ पे उसकी बात हो रही है। ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी की एक पहल है जिसे नवंबर 2023 में European space agency space summit में लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य है कि अब अंतरिक्ष में कोई नया मलबा पैदा नहीं करेगा, मतलब नया मलबा बनाएंगे नहीं, और 2030 तक जो भी अभी अंतरिक्ष में मलबा है हमें उसे खत्म करना है, जीरो करना है। अच्छा, इसी तरह से अगर आपसे पूछे कि सेंट पीटर्सबर्ग घोषणा पत्र का संबंध किससे है? टाइगर की संख्याओं को दोगुना करने से। कब आया था या कब हस्ताक्षर किए गए थे? 29 जुलाई 2010 में। कहाँ पे भाई? सेंट पीटर्सबर्ग कहाँ पर है? रशिया में है। इसीलिए तो 29 जुलाई को हम इंटरनेशनल टाइगर डे के रूप में मनाते हैं। और ब्लेचले घोषणा पत्र आपको याद है, घोषणा पत्र यानी कि डिक्लेरेशन। अभी ब्लेचले डिक्लेरेशन तो आपको याद होगा, पढ़ा था हमने, ये नवंबर 2023 की बात है। यूके के ब्लेचले में हुआ था, एआई सुरक्षा के लिए था ये। जबकि बैंकॉक घोषणा पत्र का संबंध किससे है? यहाँ पे आसियान की स्थापना होती है। वैसे आसियान का मुख्यालय आपको जकार्ता में मिलेगा। और बैंकॉक किसकी कैपिटल है? थाईलैंड की। अच्छा, बोगोटा घोषणा पत्र का संबंध किससे है? बोगोटा का कहाँ पर है? कोलंबिया में। तो रिवर डॉल्फिन के संरक्षण के लिए है ये। और कुनमिंग घोषणा पत्र जैव विविधता की रक्षा के लिए। तो ये भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हाल ही में एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा गौतम अडानी। तो अभी 2 जून 2024 को ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स जारी किया गया और उसी के अनुसार अडानी समूह के जो संस्थापक हैं और अध्यक्ष हैं गौतम अडानी, अभी रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी को पछाड़ते हुए भारत ही नहीं बल्कि एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। पूरे विश्व में अगर बात करेंगे तो गौतम अडानी ये ग्यारहवें स्थान पर हैं 111 बिलियन डॉलर संपत्ति के साथ, और मुकेश अंबानी बारहवें स्थान पर हैं 109 बिलियन डॉलर की संपत्ति के साथ। वैसे विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बताए गए? तो L V M H company है, उसके जो मालिक हैं बर्नार्ड अर्नोल्ड। ये कंपनी दुनिया की सबसे बड़ी लग्जरी गुड्स कंपनी है और इनकी संपत्ति बताई गई 207 बिलियन डॉलर। दूसरे स्थान पे एलन मस्क और तीसरे पे जेफ बेजोस बताए गए। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में गोल्डमैन सैक्स ने 2024 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितना रहने का अनुमान लगाया? तो आंसर होगा 6.9 परसेंट। तो अभी गोल्डमैन सैक्स ने कैलेंडर ईयर 2024 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 6.9 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है, जबकि वित्त वर्ष 2024-25 के लिए 6.8 परसेंट रहने का। कैलेंडर ईयर मतलब समझ गए ना, जनवरी 2024 से लेके दिसंबर 2024 तक, और जब भी वित्त वर्ष की बात करते हैं तो फाइनेंशियल ईयर आता है अप्रैल से लेके मार्च तक, मतलब 1 अप्रैल 2024 से लेके 31 मार्च 2025 तक देखा जाएगा इसमें। तो गाइज ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना, दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना। बाकी इनकी क्विज और PDF आपको मिल जाएगी crack exam Application में, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अभी कल के Current Affairs का क्विक रिवीजन करते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो अभी यहाँ पे हम 4 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs का क्विक रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा था मेक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? क्लाउडिया शिएनबाम। फिर पूछा अभी जर्मनी में बॉन इंटरनेशनल बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो तन्वी शर्मा। फिर पूछा अभी किस फुटबॉल क्लब ने 2023-24 UEFA champions league trophy जीती? तो आंसर होगा रियल मैड्रिड। फिर पूछा अभी उत्तर पूर्व का दूसरा IIM कहाँ पे खोला जाएगा? असम में, असम के कामरूप जिले में। विश्व साइकिल दिवस आपने मनाया 3 जून को। और अभी जो डेटा आया उसके अनुसार भारत को 2023-24 में किस देश से सबसे ज़्यादा FDI प्राप्त हुआ? तो सिंगापुर। और किस देश की अदालत ने गोल्डन राइस और बीटी बैंगन के व्यावसायिक उत्पादन पर रोक लगाई है? तो आंसर होगा फिलीपींस। अभी आइसलैंड के नए राष्ट्रपति कौन बनी है? हल्ला टॉमस डॉटर। फिर पूछा अभी जून 2024 में किस भारतीय क्रिकेटर ने सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया? तो दिनेश कार्तिक पढ़ा हमने। जून 2024 में ताइवान एथलेटिक्स ओपन 2024 में भारत ने टोटल 24 में भारत ने टोटल कितने पदक जीते? तो आंसर होगा 7 मेडल। तो अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल की वीडियो में आपसे पूछा था कि देश में एक समान समय सुनिश्चित करने के लिए कौन सी घड़ी का उपयोग किया जाएगा? तो आंसर होगा एटॉमिक क्लॉक। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।